सत्य समाचार तत्य समाचार समाज बदलने हमरो अभियान नमस्कार योहो टैम समाचार मवीरेंद्रमन सुरगरव सिवरात्री को उल्ला समंदे प्रसंग बात्रा धार्मीक तथा सांस्कृतिक नगरी जनकपुर धाम सै धनुशा को सिव मंदीर मा बिहान देखी स्राधालो हरु को भीर लागे को शा शिव मरात्री का दिन बिहान देखी जनकपुर धाम को शिव चोक मा रहेको चत्रभुज महादेव मंदीर, स्वर्ग्रद्वार स्थान घात, जरकपुर धाम को चारकुना मा रहेको प्राचीन सिव मंदीर हरू, कपलेश्वर, कुपेश्वर, महादेव, धनुशा धाम को धनुश मंदीर, छिरेश्वर नात मंदीर मा पुजा तिस्ते महत्तरी को जलेश्वर मा रहेको, शिव मंदिर मा पनी भागजन हरु को बिहाने देखी घुई चोल आगेको, धियो जलेभित्रा बिराजमान होने जलेश्वरनात मंदिर को पानी, महासिवरात्री मा बाहिरा निकाले रा सिविलिंग को दर्शन का वेवस्था जलेश्वर महादेव को दर्शन करना का लागे, भारत बात पनी ठूलो संक्या मा भगजन हरु नेपाल आउने गरेका, संजनक पुर धाम को प्राचीन सिव मंदिर मा, बिहाना देखी भगजन हरु को अत्यादीक धीरलाई ध्यान मा राखेरा, प्रारीले भगजन हरु ला जलारपन गरिये को थियो, खास करे रा, आज अको दीन महिला हरु, उबास बसे रा सिव को पूजा रात ना गरने, चलंचा भगवान सिव को पूजा रात ना, जुन सुके बर्ग तथा उमेर का बेक्ति हरुले पनी गर्न मिलने भाहे को ले, समय उमेर समुका भक्तर, सिव भक्त हरु, शिवालायमा दर्शन गरना, आये का थिये, सच्चा मनले, आदी महादेव को पूजा आरातना गर्दा, समय प्रकार को इच्छा कांच्छा पूरा हुने धार्मिक विश्वास रहे को था जनकपूर धाम को सहीद चोकिस्थित, दुईवटा पसलमा भीशन आगलागी भाहे को चा जनकपूर धाम उपमहानगर पायल कावर नमबर एक सहीद चोकिस्थित, जानकी ग्लास रा सिटी प्लावड एंड हार्डवेर पसलमा भीशन आगलागी भाहे को, अस्थानिय बिम प्रहरी प्रवक्ता प्रहरी नाइब उप्रिक्चर बेद प्रशाद गौतम ले जानकारी दिनुः। क्रिष्ण कुमार चौधरी मा थी कुटपीत गौतम ले जानकारी दिनुः। समितिका पुर्वार्ध्यक्ष राम नराणी यादवले, चोद्री संगा विवाद मात्र भयको दावी गर्दे उनले विद्ध्याले में आये रा अनाविश्यक विवाद जिकने गरे को बतावन भय, तरह स्थानी भने यादवले विद्ध्याले लाए, आपनों नीजी संपत जस्तो गरेरा अंडा जमायरा बश्नेगरे को गुनासु गरेका छन। भीर लागे को सा भ्यानाई देखी भगजन हरू पस्पतिनात को पूजा गर्ना का लागी लाम बद्ध भहरा बसे का थिये। अगवान शिव को अती प्यारो दीन को रुपमा पनी लें छा। आज देश्थ भर का सिवालेत तन्हु को देवघात मैगदी को गलेश्वन, संतेश्वर महादेव, हालेशी महादेव, कुशेश्वर महादेव, रगायत का सिवाले मा भगजन को भीर लागे को छा। प्रस्पति छेत्रा विकास कोचले, प्रस्पति नात को पुजारात ना कलागी, पुगे का भगजन लाई व्यवस्थापन मा कुने कमी न राकियेको जनायेको छा। आज महा सिवरात्री परवा, प्रस्पति छेत्रमा रणक्ता छा। देवताहरू कोपनी, देवताभनीने महादेव, शिव भगबान अर्थात, प्रस्पति नात को पुजागर्न भग्त स्रधालू को पवित्र पास्पत छेत्रमा घुईचो लागे को छा। शिवरात्री को अफसरमा पश्पतिनात मंदिर मा देश बिदेश बाता आये का नागा जोगी बाबाहरू को उपस्ति किले पनी, धेलाईलाई आकर्शीत गरे को छा। शुक्रबार राती देखिने पश्पति छेत्रमा बाबाहरू बिंदास्त मने का सर। उनिहरू थरी-थरी का बेश बूसा हाव भाव अबलोकर गरने लाइक चाद। देश का बिभिन्न सिबाले हरू मा दर्शनार्ती हरू को बिहा नहीं देखिए गुई चोलागे को चाई यसे दिन भक्त जल्ले सुद्ध भई शिवमंदि मा पूजा अर्शना गरी निर्जन उपबास बसी दुद्ध को भिशेकर शिवमहिमा की शिवरात्री को पूजा अर्शना मुक्य अंगमानिजा पस्पतिनात्मा दर्शन गर्ना हरिक बर्शा भारत लगायत का देश हरू बाता संयों को संक्यामा भगजन हरू आउने गरे काचन महासिवदात्री पर्व को अबसर्मा भक्तपुर को डोलेश्वर महादेव मंदिर मा दर्शनार्थी को घुचो लागे को सा सुर्यविनायक नगरपायल का आठ सीपा डोल इस्थित के रारनात को सिर दोलेश्वर महादे मंदिर मा विहाने बाता दर्शनार्थी को घुचो लागे को मध्यराती मंदिर मां विशिस पूजा गरे पचे दर्शन का लागी मंदिर को सारोटरी धोका खुला गरिये को थियो अरो दिन मंदिर भित्रा प्रवेश गर्न न पाईने भैपनी सिवरात्री का दीन भने दर्शनाथी ले मंदिर भित्रा प्रवेश गरे रा डोलेश्वर्मा आफईले पुजायवं दर्शनगर ने बेवस्ता मिलाईए को थियो महा सिवरात्री परवका लागी डोलेश्वर्मा भारत बाट तीन से भंदा बढ़ी साधुसंत आएका साधुसंत का लागी खाने बशने धुनी जगाउने रा फरकीने बेलामा भेटी को रुपमा यातायात खर्च को बैवस्ता समित गरिये को था इस्ते भाक्तपुर डात्य अत्यमा पनी सिवरात्री का अबसर मा भंद्जन ओग्भुईचो लागे को था राष्टपती विद्यादवी भंद्डारी महा सिवरात्री तता दुईस साथियों सेना दिवस का अबसर मा नेपाली शेना द्वारा सैनिक मंग चर्टूडी खिलमा सनिबार आयजित विसे समारोह मा स्वारी खुन भाया पुषपांजली भेत गर्णू को साते नेपाली शेना द्वारा आर्पनगण है राष्ट्पती भंद्डाली नेपाली शेना को परमाधी पति हुनों चा नेपाली शेना महा सीवरात्य को दीन लई शेना दिवस कारूपमा मनावदे आएको छा सास्त्रीय मानेताउंसार सिमिलाई सांतीरा सुरक्षा को प्रती कारूपमा लिने गरी छा शामारों मा राष्टपती भंडारी ले नेपाली सेना सैनिक जन संपर्खा तथा सुचना निर्देशना ले द्वारा प्रकासित चिपाही द्यज़ार उनासी बार्षिक पत्रीकार विक्रम संबत अठारसे की द्यज़ार साथ अठारसे बहत्तर रेकी द्यज़ार साथ नेपाली सेना को इतिहास को भी मोचान गानूबाया वाले फ्री फल जंप मा प्रथम हुने सेनाने जगनात दनाई दोसरों हुने सेनाने टेक बहादूर कार की लैँ पुर असकार प्रता प्रता अनूबाया राष्ट पती भंडारी ले नेपाली सेना दिवस समारों मा बैंड प्रस्तुद हुने भारतियर अबेलाईती सेना मा कार्याद गोर्खा बैंड समोका प्रमुखलाय उपहार प्रतान गर्द हुआ यसागी सेना को हेलिकॉप्टर ले पूस्पा बिरिष्टी गरना का साथ है। प्योगर्दे आये को विविन्न खालका सबारी साधन उपकरंड हाथ हतियार को समित प्रदर्शन गईए। समारों मा भारत्य सेना का पांच पुर्वा प्रमुक अतिति का रुक मा साभागी हुँँँद्यों त्यों सिवरात्री को बढ़ाय उपकरंड हाथ है। प्रसंसा परक परदान गर्नुभायों। अब आर्थिक समाचार। उत्पादन को हिसाब ले गहुँ नेपाल को तेसरो प्रमुक खद्यबाली मा परचा। उत्पादन को प्रचूर संभार्ना समित बोके को तेसरो प्रमुक खद्यबाली। उत्पादन हुने जमीन को छेत्रफल भने बर्चनी घर दी गये को देखिन चा। पछिलो साथ बर्चमा नेपाल मा गहुँ खेती हुने जमीन को छेत्रफल 51,300 हेक्टर ले घर्टे को सरकारी तथ्यांग चा। पारी छेत्रमा थ्रेसिंग मेसीन पुग न सक्या का सेनन हुदेबाली भायको ले समय मा सिचाई को वेवस्था पनी गर न सकिन चा। उन्नत जात को वियूर मलको अभाब पनी किसानली भोगनू परेको वाले बतावनू है को इसीत था पसुपक्छी विकास मंत्रा ले ले। 7,11,160 हेक्टर क्याम भायको चा। उत्पादन भने बने 21,27,666 मेटी तन पुगे को देखिन चा। यद्दपी यो उत्पादन अपेक्छा अन्रूपन भायको मंत्रा लेको भनाई चा। तेसरो प्रमुक बाली भायपनी गहूं खेती हुने जमीन को छेतपल घर दे गएको अपेक्छाक्रित उत्पादन हुने नसक्दा। बर्चेनी अर्बो रुपया को गहूं आयात गरन उपने बाद देता चा। गता अर्थिक बर्चमा नेपाल मा छो अर्बा 32 करो रुपया भन्दा बढ़ी को एक लाग के कार्मे हजार में टीटन गहूं आयात भायको भन्सार विभाको तत्याग चा। नेपाल मा मुख्यगरी भारत बात गहूं आयात गरने गरिंचा गहूं उत्पादन बढ़ाउना। सरकार ले नहीं विशेस पहल थालन उपने अभियान का स्वयोंचे कधिकारी लेबता अरुबाया। गहूं का इलागी भने रा उच्चा अनुदान दीने गहूं पोकेट चेत्र विश्तार गरने यंत्रा उपकरन को सहज पहुंच बढ़ाउने रा मल तथा उन्नत जात का विवो को सर्वसुलला भुत्ता प्रदान गरने तरफा सरकार अर्सर भायरा किसानलाई गहूं खेती तरफा अकर्चित गरनस्वा किने वहांको भनाई चा वंत्राश्टे समाचार टर्की मां उद्धार कर मिले भुईकम पगाये को 11 दिन पची तीन जना को उद्धार गरी काशार चौदा बर्चिये बालक रादने दुई जना लाए उद्धार गरी को टर्की मां खटिये का उद्धार कर मिले उद्रित गरी समाचार संस्ता एपी अफले जनाये कोचा टर्की को दचिन पूर्वी छेत्र राद सिरिया मा अघिलो सुंबार 7.8 हेक्टार स्केल को भुईकमप गाये को थियो भुईकमप को दुई से साथी घंटा पचे चौदा बर्चिये उस्मानला उद्धार गरी को स्वास्त मंत्री फड़े तीन कोकाले ट्वीटर मा उले गर्ण भयाओ वहांले ताय प्रांत को अंत सिरिया मा अस्प्ताल मा उप्चार भाई रहेको चा उद्धार कर मिले विहीबार 26 रा 33 का बर्चकार ने दुई जना को पनी उद्धार गरेको त्यों भुईकमप का कारण प्रड़की रर सिरिया मा एक्टारीस हज्जार भंदा धेरेको ज्यान गयेको चा हज्जारो मानिस गायते भाई काचन, लाखो मानिस अस्प्ताल भीहीन भाई काचन, प्रकी काजिकारी हरूले आदाना रा किलीस रा सान लियू सा प्रांत मा उद्धार को काड़े पुरा भाई को बतारी काचन पाकिस्तान को कराची मा रहेको प्रहरी मुख्याले मा भहेको आकर्मा मा तीन जना सुरक्षा कर्मी सही चार जना को ज्यान गयेको चा दचिन सहर कराची मा रहेको प्रहरी मुख्याले मा गयराती तालिवानी समुको आकर्मन मा परे तीन सुरक्षा कर्मी रह एक नागरी को kalo ज्यान्येक को अंत्राष्ट्य संचार माध्यम ले जनाये का छार 7 07 को संख्यामार हे kami प्राथी मुख्याले मां प्रविष्गरी गोली चलायका थी शुरक्याक्रमी ले प्रतीकार गर्दा कही सत्षार बाता प्रहरी प्रधानकारी मां ठप सुरक्या क्रमी पथाय यह को चा पाकिस्तान का बिदेश मंत्री दिलावर्य वुट्म त्क बढ broken on to rabat गाय को नुएमबर देखी पाकिस्तानी तारिवाल ले सरकार संगा को एक महीने युद्विराम। एक कतार फिर रूपमा समाप्त भैको घोशना गड़े संगे आक्रमन वा विश्वोट का घटना बॉर्न था लेका चन। अब खेल कुद समाचार। आईसीसी विश्वकप क्रिकेट लिग दुई अंतरगा त्री देशीय सिंखलामा नेपाले नामबियालाए हरा एको चा त्रीवी क्रिकेट मैदान मा भैको खेलमा नामबियालाए तीन विकेटे हरा एको हो। नामबियाले दियेको 275 रन को लग्षे नेपाले 43 सोबर तीन वलमा साथ विकेट गुमायरा भैटायो नेपाल का लागी आशीप सेखले एकासी ग्यानेद्र मल्ले 65 रन बनायो त्यस्ताई कुसल मल्ले 46 चोटा चोगा साइद 62 रन बनायो रोहित पोडेले 49 रन बनायो एसे 25 रन लक्ष भाये को राद 2-86 रन को लक्ष भाये को यह उटा खेल जीते कुसा नेपाल ले समेभंदा धे ले लक्ष भेटावन किर्तिमान पनी यह सिंखला मा बनायो त्यस्ताई नेपाल का संधिप लामी चाने ले तीन तथा करण केसी ले एक बिकेट लिए ही जो भैएक खेल माने पाल ले ए श्कॉट्लैंड लाइ टीन बिकेट ले तता पहल खेल माना बी याला ए दड्यी बिकेट ले हरा है कुँति यो सिंखला नेपाल नाम बिया रहे का असन नेपाल 27 खेल मा एक गहरा मा जीत राच चोओदा मा हार सही 24 अंकर श्त हो अस्तार मा छा नाम बि आपनो अंतिम खेलमा मंगलबाय स्कोट्लेंड संगा खेलन लेशन टाइम्स समसार अहिले को लागी एतिने हेर्देगान होलार टाइम्स टेलिवीजन नमस्कार